Cross cultural studies on intelligence. हम क्योंकि Cross Cultural Psychology पढ़ रहे हैं तो क्या कोई सवाल उभरता है कि क्या किसी एक कल्चर के लोग, किसी एक मुल्क के लोग दूसरे कल्चरल ग्रुप से ज़्यादा या कम ज़हीन होते हैं? intelligence जो है वो समझी नहीं जा सकती कल्चरल कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से। कोई बिहेवियर किसी एक कल्चर में इंटेलिजेंट बिहेवियर समझा जाएगा, पर हो सकता है किसी और कल्चर में वो अनइंटेलिजेंट बिहेवियर समझा जाए। मुख्तलिफ कल्चर के लोग जो हैं वो उनकी अपनी थेरीज़ हैं कि ज़हानत होती क्या है और कहाँ से आती है, ठीक है। तो इस वर्ड के मीनिंग भी डिफरेंटली अंडरस्टूड हो सकते हैं। जो intelligence के डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं, जैसे मैंने कहा मेमोरी है या इमोशनल intelligence है या वर्बल नॉन वर्बल है, उसको भी उनका जो रिश्ता है आपस में उसको भी मुख्तलिफ कल्चर्स में मुख्तलिफ तरीके से समझा जा सकता है। जहाँ intelligence के डिफरेंट एस्पेक्ट्स की आपस में जो रिश्ता या कोरिलेशन है कहीं पॉजिटिव हो सकती है और कहीं नेगेटिव, यानी आप एक चीज़ में ऊपर हैं दूसरी चीज़ में नीचे हैं, तो ये भी क्रॉस कल्चर फ़र्क हो सकता है। एक स्टडी हुई थी जिसमें दो ग्रुप जो हैं वो एक जैसे थे, एजुकेशन भी, जेंडर भी उनका और सोशो इकनॉमिक भी, यानी वो कितने अमीर गरीब थे क्या। उसके रिजल्ट से ये शो हुआ कि जो नॉन वर्बल intelligence है, जैसे अभी हमने रेवंस प्रोग्रेसिव मैट्रिसेस देखा, स्पेनिश ग्रुप जो है उनका आईक्यू ज़्यादा था मोरक्को के ग्रुप से। हो सकता है कि वो लोग फिगर्स पे और ड्राइंग्स पे ज़्यादा काम करते हों। और मैं एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं, यही टेस्ट जो मिसिंग तस्वीर वाला है रेवन प्रोग्रेसिव मैट्रिसेस, ये मैंने आर्किटेक्ट पे किया, हमारे घर में एक आर्किटेक्ट थे, तो मैंने देखा कि जिनकी ड्राइंग की ट्रेनिंग है वो इसमें 99% सही थे, और जिनकी ड्राइंग की ट्रेनिंग नहीं है वो इसके अंदर ये फिगर आउट नहीं कर सकते थे कि अब कौन सा आएगा, और उनकी कंपैरेटिवली इसके ऊपर स्कोर कम आता था। तो इसका मतलब है कि जिन कल्चर्स में इस तरह की रीजनिंग और एक्सपोजर होगा समझने का चीज़ों को, वहाँ के बच्चों में ये intelligence ज़्यादा होगी। अब ये जो न्यूरोसाइकोलॉजिकल स्किल हैं जो हमारी मुख्तलिफ़ किस्म की intelligence में यूज़ होते हैं, उसका इससे बड़ा ताल्लुक है कि हम किस मुल्क से आए हैं, क्योंकि कुछ जगहों पे प्रोसेसिंग बहुत होती है। आप ये गौर करें कि अगर जापानीज़ किसी मशीन को देखेंगे या किसी सिचुएशन को देखेंगे तो वो कुछ देर खामोशी से प्रोसेसिंग कर रहे होंगे, कुछ और जो है वो ऊंचा बोल के कह रहे होंगे अच्छा ये ऐसे है, इसको ऐसे कर लें। तो ये न्यूरोसाइकोलॉजिकल प्रोसेस फ़र्क हो सकते हैं कल्चर के हिसाब से। फिर एक ही टेस्ट मुख्तलिफ कॉग्निटिव एबिलिटीज़ में ये कर सकता है लोगों में जो कि मुख्तलिफ कल्चर से आए हैं।
जिन्होंने ये स्टडी की वो ये सजेस्ट करते हैं कि नॉन वर्बल टेस्ट जो हैं वो भी कल्चर फ्री नहीं है, क्योंकि कल्चर के अंदर पिक्चर्स के साथ इंटरेक्ट करने, चीज़ों को देखने, ड्राइंग करने, इसकी भी ट्रेनिंग फ़र्क होती है। तो लोग मुख्तलिफ़ तरीके से अपनी ज़हानत को डेवलप करते हैं। आपने कोई भी टेस्ट इस्तेमाल करना है उसको उस कल्चर के हिसाब से वैलिडेट करना है, यानी वहाँ इस्तेमाल करके पहले देखना है। एक फ्लिन इफेक्ट थ्योरी है जिसका मतलब ये है कि आईक्यू स्कोर जो है वो बढ़ जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो एजुकेशन और बेटर न्यूट्रिशन से रिलेटेड होते हैं। खाना अच्छा खाते हैं और तालीम अच्छी है तो आईक्यू स्कोर जो है वो बढ़ जाते हैं। जो लोग ज़्यादा पढ़ते हैं, नई टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करते हैं, जैसे कंप्यूटर, इंटरनेट है, उससे लोग ज़्यादा सोचते हैं एब्स्ट्रैक्शन यानी कॉन्सेप्ट्स के हिसाब से, इससे आईक्यू स्कोर बढ़ जाता है। ये जो फ्लिन इफेक्ट है ये क्यूमुलेटिव कल्चरल नॉलेज है। जिस कल्चर में जो नॉलेज होता है वो आगे लोगों में जमा होता रहता है और उनके बच्चों को पास वो सारी बनी बनाई ज़हानत मिलती है जो कि उनके दादा परदादा से, पुश्तों से चली आ रही होती है। ये कल्चरल नॉलेज जो है ये इंस्टीट्यूशन और प्रैक्टिसेस के बारे में होता है, ठीक है ना। एक किसी ने कभी मोटर गैराज जाके गाड़ी नहीं ठीक कराई, उसके कल्चर में ये काम उसने किया नहीं, तो वो वाली intelligence उसकी डेवलप नहीं हुई। आपके यहाँ जो काम किया जाता है उसके बारे में आपकी ज़हानत और नॉलेज बढ़ जाता है। हमारे अंदर एक body of knowledge and capacity है सोचने की, हम कहाँ से आए हैं और कौन है, ये कैपेसिटी ऑफ नॉलेज जो है ये हम लेके आते हैं अपने अंदर। नई रिसर्च ये सजेस्ट करती है कि कोई यूनिवर्सल टेस्ट नहीं है intelligence कोशेंट का। इस किस्म के रिज़ल्ट के जो टेस्ट हैं इसमें कल्चरल डिफरेंसेस आते हैं। तो रिसर्च जिसका मैंने पहले हवाला दिया था उसकी रेफरेंस दी हुई है मैंने, और ये इस रेफरेंस से आप इस पूरी स्टडी को पढ़ सकते हैं। एक थ्योरी है सक्सेसफुल intelligence की कि अगर सक्सेसफुल intelligence हो तो हमारे काम को मोटिवेट करती है, लेकिन कल्चर भी हमें सक्सेस और intelligence दोनों के लिए तैयार करता है।